नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे परिवार S P study point पे। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि आगे आने वाले इस वीडियो सीरीज़ में मैं एक एक करके फिजिक्स का सारे एक्सपेरिमेंट कराने वाला हूँ। तो अपने वादे के मुताबिक मैं एक नया वीडियो लेके आज हाजिर हूँ, जिसमें मैं आपको आज फिजिक्स का एक्सपेरिमेंट नंबर फर्स्ट कराऊंगा, जो कि है Ohm's law. तो जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि फिजिक्स लैब के अंदर कौन-कौन से अपरेटस होते हैं और उनका क्या यूज होता है। तो जिन बच्चों ने मेरी लास्ट वीडियो नहीं देखी है तो मैं उनसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि पहले आप जाके वो लास्ट वाली वीडियो देखो, उसमें मैंने बहुत डिटेल में बताया है कि कौन-कौन से अपरेटस यूज होते हैं और उनका क्या रिक्वायरमेंट है, मतलब वो क्यों यूज कर रहे हैं हम, वो सारा कुछ हम एक एक करके ला-, आ, बड़ा डिटेल में मैंने डिस्कस किया है। तो अगर किसी बच्चे ने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले वो जाके देखो, तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास में नहीं प्रैक्टिकल किया है, वो लैब में नहीं गए, वो पहली टाइम, अ, जब बीएससी में जाएंगे तो वो फर्स्ट टाइम मतलब लैब के अंदर जाएंगे, उनको नहीं पता कि हाँ प्रैक्टिकल कैसे करते हैं। मैं अपनी बात बताता हूँ, जब मैंने बीएससी की, अ, जब मैं ट्वेल्थ में था तब मैंने शायद Ohm's law का प्रैक्टिकल किया था कि नहीं किया था मुझे नहीं याद है, बट जब मैं बीएससी में गया तो मैंने पहली बार Ohm's law का प्रैक्टिकल किया, तब मुझे पता चला कि हाँ Ohm's law भी कुछ है। तो इसमें कोई शर्म की बात नहीं है कि हाँ ये ट्वेल्थ क्लास का प्रैक्टिकल है तो मुझे नहीं आता, मैं बीएससी में आ गया हूँ। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो इंजीनियरिंग कर रहे हैं, उनको भी Ohm's law का प्रैक्टिकल नहीं आता क्योंकि उन्होंने नहीं किया। जब आपने किया नहीं तो आपको नहीं आता है, इसमें कौन सी बड़ी बड़ी बात हो गई। तो आज के वीडियो में मैं Ohm's law के बारे में डिस्कस करूंगा और कि ये इसका एक्सपेरिमेंट कैसे करते हैं, कैसे, अ, इसका सर्किट डायग्राम ड्रॉ करते हैं, कनेक्शन कैसे करते हैं और इसमें, अ, ऑब्जर्वेशन टेबल कैसे बनेगी, ग्राफ कैसे प्लॉट होगा, एक एक करके वन बाय वन करके सारा कुछ डिस्कस करूंगा। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये हमारा है, अ, experiment number first Ohm's law. इसका एम दे रखा है कि to establish the current and voltage relationship for a metallic conductor. मतलब एक कोई एक मेटालिक कंडक्टर दे रखा है, उसका हमें क्या करना है, Unknown resistance find out करना है पर सेंटीमीटर। मतलब क्या करना क्या है कि हमें एक करंट और वोल्टेज के बीच में एक रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करना है और उसके हेल्प से हम क्या करेंगे, एक Unknown resistance find out करेंगे। बहुत सारे, अ, बुक्स में डिफरेंट डिफरेंट एम दे रखा होगा कि to find the unknown resistance of a given wire using Ohm's law and also plot the graph between V and I. ठीक है, अभी वी एंड आई क्या है, V for voltage and I for current. ठीक है, अब क्या हो गया कि जब हम, हमें एक Unknown वायर दे दिया जाएगा, Unknown वायर दे दिया जाएगा या एक कॉइल दे दी जाएगी जो कि Unknown होगी, उसकी वैल्यू हमें नहीं पता होगी, वो हमें निकालना होगा। तो आप कनेक्शन कैसे करेंगे, उसके लिए जब आप लैब में जाओगे तो आपको अपरेटस मिलेगा। जब आप Ohm's law करोगे तो टीचर्स आपको कुछ वहाँ पे अपरेटस देंगे जिसको, जिसका हमें कनेक्ट करके और हमें क्या निकालना होगा, resistance फाइंड आउट करना होगा। ठीक है, तो वो अपरेटस कौन कौन से होंगे, एक तो होगा हमारा बैटरी, दूसरा होगा हमारा एमीटर, तीसरा होगा हमारा वोल्ट मीटर, चौथा होगा हमारा resistance, वायर होगा या फिर कॉइल होगी। उसके बाद में रियोस्टेट हो गया, वन वे की हो गया और कुछ कनेक्टिंग वायर्स हो गए। अब ये रियोस्टेट क्या है, रियोस्टेट हो, होता है जो कि एक वेरिएबल resistance होता है जिस पे, जिसके ऊपर एक वेरिएबल नॉब होती है जिसको हम चेंज करते रहते हैं। तो उसके चेंज करने से क्या होता है कि हमारे एमीटर और वोल्ट मीटर में चेंज होता है और वही चेंज हमें अपने ऑब्जर्वेशन टेबल पे लिखना होता है। ठीक है, तो इसके आगे बढ़ते हैं हम थोड़ा। जब हम इसके आगे जाएंगे तो देखेंगे कि यहाँ पे दे रखा है, एक मिनट, यहाँ पे दे रखा है हमारा, इसमें क्या दे रखा है, इसकी कुछ थ्योरी दे रखी है। हाँ, थ्योरी में क्या दे रखा है, Ohm's law का स्टेटमेंट। अब ये Ohm's law का स्टेटमेंट क्या होता है, Ohm's law का स्टेटमेंट होता है the current flowing through a conductor is directly proportional to the potential difference. Is directly proportional क्या है, किसके है, पोटेंशियल डिफरेंस के। पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब हो गया वी अप्लाइड अक्रॉस एंड, मतलब उसके इस एंड से लेके और दूसरे एंड तक जितना करंट अप्लाइड हो रहा है वो टोटली किसके होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होगा, वोल्टेज वी के। Provide provided the temperature and other physical condition remain unchange. इसका मतलब ये हुआ कि जब आप लैब में गए तो वहाँ का जो एनवायरनमेंट है, जो वहाँ का टेम्परेचर है, बाकी जो, जो कंडीशन उस लैब की है, जब आप प्रैक्टिकल स्टार्ट कर रहे हो और जब आपने एक्सपेरिमेंट ख़त्म किया तब तक वो चेंज नहीं होना चाहिए, एनवायरनमेंट सेम होना चाहिए और टेम्परेचर भी सेम होना चाहिए। अदरवाइज़ क्या होगा कि आप, आप एक्सपेरिमेंट करोगे तो आप में एरर आने के चांसेस, मतलब कि जब आप रीडिंग लोगे तो उसमें एरर आने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ठीक है, तो इसलिए क्या होता है, अब कंडीशन चेंज ना हो ऐसा तो होता नहीं है कि हाँ जब हम एंटर किए और जब हम एक्सपेरिमेंट मतलब क्लोज कर रहे हैं तो दोनों कंडीशन सेम हो, ऐसा बहुत कम होता है। ठीक है, अब कम से कम एरर आए इसके लिए क्या करते हैं, जब हम एक्सपेरिमेंट स्टार्ट करते हैं, जब हमने कनेक्शन कंप्लीट कर लिया, उसके बाद में क्या किया कि कंप्लीट करने के बाद में क्या हुआ, जब हम रीडिंग लेना स्टार्ट करेंगे तो क्या होगा कि हमने एक बारी में उसको ऑन किया और उसके बाद में हम रीडिंग लेते जा रहे हैं, वन पहली रीडिंग लिया, दूसरी लिया, तीसरी लिया, चौथी लिया। तो क्या होगा कि जब हम ज़्यादा देर तक उसको ऑन करके रखेंगे तो वो धीरे धीरे करके हमारा जो resistance है वो हीट हो जाएगा। मतलब सारे जो भी अपरेटस हैं, वोल्ट मीटर में भी हीटिंग जनरेट होगी, अमीटर भी हीट होगा और resistance वायर बहुत ज़्यादा हीट हो जाएगा। तो उससे क्या होगा कि हमारा टेम्परेचर बढ़ जाएगा और उससे हमारी रीडिंग चेंज हो जाएगी, यानी रीडिंग गलत हो जाएगी। तो वो ना हो इसके लिए हम ये करते हैं कि जब हमने एक रीडिंग लिया तो हम थोड़ी देर के लिए, मतलब एक मिनट के लिए या थर्टी सेकेंड के लिए हम उसको बैटरी को ऑफ कर देंगे, फिर दोबारा ऑन करेंगे, फिर एक रीडिंग देंगे। तो आगे कैसे करना है ये मैं अभी आगे और डिस्कस करता हूँ जब मैं कनेक्शन बताऊँगा। तो ये सबको शायद स्टेटमेंट समझ में आ गया होगा। उसके बाद में दे रखा है कि Ohm's law का relation between voltage and current, यानी वोल्टेज और करंट के बीच में क्या रिलेशन होता है, वो रिलेशन यहाँ पे दे रखा है कि बी हमारा क्या है, V is V directly proportional किसके है, आई के, या इसको ऐसा भी पढ़ सकते हो कि वी जो है वो मतलब आई जो है वो है डायरेक्टली किसके प्रोपोर्शनल है, वी के। ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब ये हो गया कि जैसे जैसे हमारा करंट चेंज होगा वैसे वैसे हमारी वोल्टेज चेंज होगी, यानी कि अगर वोल्टेज बढ़ेगा तो करंट बढ़ेगा, अगर वोल्टेज घटेगा, सॉरी करंट घटेगा तो वोल्टेज भी घटेगा, यानी जो भी चेंज होगा दोनों में साथ साथ चेंज होगा। यानी ये नहीं कि इसमें अलग चेंज हो रहा है उसमें अलग चेंज हो रहा है, यानी कि जो चेंज हमने इसमें किया वही चेंज इसमें होगा। जब हमने वोल्टेज, वोल्टेज को चेंज किया, मतलब ये नहीं कि मैंने वोल्ट मीटर में चेंज कर दिया तो एमीटर चेंज ही नहीं हो रहा, मतलब उसमें कोई चेंज नहीं आ रहा। जब हमने, हमने वोल्ट मीटर में चेंज किया तो एमीटर में भी चेंज होगा। अब क्या हुआ, इसके आगे जब जाएंगे हम तो देखेंगे कि जब हमने ये प्रोपोर्शनल हटाएंगे, जब प्रोपोर्शनल हटाएंगे तो बी वी इक्वल टू हो जाएगा आई, और प्रोपोर्शनल हटाने के बाद में उसके साथ में एक कांस्टेंट जुड़ जाएगा, उसको हम बोलते हैं आर। ये आर क्या है, यही है हमारा resistance, ठीक है। अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है आर। तो आर इक्वल टू हो जाएगा, आर इक्वल टू हो जाएगा बी डिवाइड बाई आई, यानी बी के बटे में आ जाएगा हमारा क्या, आई। यानी ये जो आई है वो इसके वी के नीचे चला जाएगा और यहाँ से हमें आर मिल जाएगा, ठीक है। तो आर का हमें निकालना क्या था, हमें निकालना है आर, Unknown resistance. Are क्या है हमारा, Unknown resistance, ठीक है। तो ये हमारा फार्मूला है और ये हमारा क्या है, ये छोटा सा स्टेटमेंट है जो कि जब आप प्रैक्टिकल के दौरान जब आप कॉपी में लिखोगे तो सेम टू सेम ऐसे लिख दोगे, ठीक है, सारा कुछ ऐसे ही लिखोगे। अब इसके हम आगे चलते हैं।
तो यहाँ पे डिफाइन कर रखा कि V equal to क्या हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस वोल्टेज में आएगा, I equal to क्या हो गया, करंट, जो कि इसकी यूनिट होती है एम्पियर, और R equal to क्या हो गया, resistance, जो कि इसकी यूनिट होती है ओम। अब आगे हम डिस्कस करेंगे कि इसका सर्किट डायग्राम कैसा है। ये है हमारा पूरा सर्किट डायग्राम, ठीक है। जैसा कि मैंने कल के वीडियो में बताया था कि एक बैटरी होती है जो कि डीसी सप्लाई होती है 12 वोल्ट की, तो ये हमारी बैटरी हो गई जो कि होगी 12 वोल्ट डीसी सप्लाई, ठीक है। ये 12 वोल्ट की बैटरी होगी। और ये है हमारा रियोस्टेट जो कि एक वेरिएबल resistance होता है, मैंने अभी बताया था। यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमारा अमीटर लग रखा है और, और थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे एक वोल्ट मीटर है जिसके पैरेलल में एक resistance वायर कनेक्ट है। अब ये जो बैटरी है इसको क्या करेंगे, इसको हम 4 वोल्ट पे जब हम, हमने, हमें करना होगा एक्सपेरिमेंट तो हम इसको 4 वोल्ट पे सेट कर देंगे। अब इसमें दो टर्मिनल होते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होता है। मैंने कल बताया था आप लोगों को कि एक पॉजिटिव होगा और एक नेगेटिव होगा। ये हमारा हो गया पॉजिटिव टर्मिनल और ये हमारा हो गया नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। अब करेंगे क्या कि इसका कनेक्शन हम नीचे बताते हैं कि कैसे कैसे कनेक्ट करेंगे। हमने क्या किया है एक डिटेल में बताते हैं, एक मिनट रुको। ये जैसे जो मैं बता रहा था अभी, ये क्या है, ये हमारा है, ये हमारा दे रखा है volt meter positive and negative, और ये हमारा दे रखा है resistance वायर जिसको हमने इसके वोल्ट मीटर के पैरेलल में कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको हम डिटेल में जाएंगे और इसका हम कनेक्शन समझेंगे कि मतलब कि ये कनेक्शन हुआ कैसे है। तो यहाँ पे थोड़ा फ्री स्पेस मिल जाएगा हमें, हाँ यहाँ पे हमें थोड़ा सा फ्री स्पेस मिल रहा है, तो हम यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। यहाँ पे मैं बनाऊँगा एक बैटरी। बैटरी का कल मैंने सिंबल बताया था जो कि कैसे होता है, कल मैंने डिस्कस किया था। ये बैटरी का नेगेटिव हो गया और ये हो गया हमारा बैटरी का पॉजिटिव। ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। अब करना क्या है कि मैंने बैटरी लिया, बैटरी में दो टर्मिनल होते हैं, कल मैंने बताया था। एक होता है पॉजिटिव टर्मिनल और एक होता है नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। तो पॉजिटिव में एक वायर कनेक्ट करेंगे और उस वायर को ले जाके हमने, हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे एक अमीटर लगाना है और अमीटर के पॉजिटिव टर्मिनल में कनेक्ट कर देना है, ठीक है। हमने क्या किया, बैटरी के पॉजिटिव में एक वायर लगाया और उस वायर को ले जाके एमीटर के पॉजिटिव में कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब एमीटर के नेगेटिव में, एमीटर के नेगेटिव में एक वायर कनेक्ट करेंगे और उस वायर को ले जाके हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक वोल्ट मीटर लगाएंगे और वोल्ट मीटर के पॉजिटिव में कनेक्ट कर देंगे।
उसके बाद में वोल्ट मीटर के नेगेटिव में एक वायर लगाएंगे और वो ले जाके हम सीधा कहाँ कनेक्ट कर देंगे, यहाँ पे एक रियोस्टेट लगाएंगे, जो कि अभी डायग्राम में मैं दिखा रहा था। ये हमारा रियोस्टेट है। रियोस्टेट में तीन टर्मिनल होते हैं, ठीक है। रियोस्टेट में तीन टर्मिनल होते हैं, दो तो इसके नीचे होते हैं जैसा कि मैंने, और एक यहाँ पे होता है, कल के वीडियो में बताया था, ठीक है, एक यहाँ पे होता है। तो इसका जो वोल्ट मीटर का नेगेटिव था वो हम डायरेक्टली ले जाके जो रियोस्टेट के दो टर्मिनल नीचे हैं उनमें से किसी एक में कनेक्ट कर देंगे। अब इसका दूसरा टर्मिनल, रियोस्टेट का दूसरा टर्मिनल एक की लगाएंगे और की के एक टर्मिनल में कर देंगे और की का दूसरा टर्मिनल बैटरी के नेगेटिव से कर देंगे। ये हमारा वन वे की है। अब वन वे की क्या है वो मैंने कल के वीडियो में बताया था आपको, ठीक है। ये हमारा ऐसे करके दे रखा है, तो ये हमने इसके रियोस्टेट के उसमें कनेक्ट कर दिया। अब हमारा बच रहा है resistance वायर। तो अभी तक का जो सर्किट डायग्राम है वो कैसा है, एक मिनट रुको, मैं थोड़ा सा इसको और क्लियर बना देता हूँ जैसा आपको समझ में आ जाए। एक मिनट, हाँ, हमें क्या करना था, हमने क्या किया कि बैटरी का नेगेटिव एक की से कनेक्ट किया, की का दूसरा टर्मिनल हमने क्या किया कि यहाँ पे एक हमने रियोस्टेट लगाया, रियोस्टेट, और उसमें कर दिया उसका, और रियोस्टेट का जो दूसरा टर्मिनल था यानी नेगेटिव नीचे वाले, उसमें हमने ले जाके वोल्ट मीटर का नेगेटिव कनेक्ट कर दिया। अभी तक का कनेक्शन दोबारा से समझते हैं कि हमने बैटरी लिया, बैटरी के पॉजिटिव में एक वायर लगाया और उसको हम ले जाके सीधा एमीटर के पॉजिटिव में कनेक्ट कर दिया। एमीटर के नेगेटिव में एक वायर लगाया और उसको हम ले जाके सीधा वोल्ट मीटर के पॉजिटिव में कनेक्ट कर दिया, और वोल्ट मीटर के नेगेटिव में एक वायर लगाया और उसको ले जाके सीधा रियोस्टेट में कनेक्ट किया। अब रियोस्टेट में के तीन टर्मिनल थे, जिसमें से नीचे वाले में से दोनों में से किसी एक में किया और उसके दूसरे वाले टर्मिनल में यानी ऊपर वाले टर्मिनल में एक वायर लगाया और हमने की से किया और की से हमने फिर बैटरी के नेगेटिव में कर दिया। अब हमारे पास बचता है resistance वायर। अगर आपके पास वायर है तो वायर का एक सिरा आप वोल्ट मीटर के पॉजिटिव में कर दोगे और दूसरा सिरा आप वोल्ट मीटर के नेगेटिव में कर दोगे, यानी कि वोल्ट मीटर के पैरेलल में। ये हमारा पैरेलल कनेक्शन हो गया, ठीक है। या फिर अगर आपको कॉइल दे रखी है तो कॉइल के एक टर्मिनल में एक वायर लगाओगे और वोल्ट मीटर के पॉजिटिव में कर दोगे, ठीक है। उसके बाद में कॉइल के दूसरे टर्मिनल में एक वायर लगाओगे और वो वोल्ट मीटर के नेगेटिव में कर दोगे। अगर वायर है तो वायर का एक सिरा यहाँ पे और एक सिरा यहाँ पे। ये हमारा पूरा कंप्लीट कनेक्शन हो गया। अब जो वहाँ पे रेंज यूज करना, जैसे कि जनरली जो रेंज, रेंज हम यूज करते हैं वो होता है थ्री, थ्री एम्पेयर और जीरो टू थ्री वोल्ट, या फिर पॉइंट one five ampere and point one five volt. Generally यही रेंज हम यूज करते हैं Ohm's law के प्रैक्टिकल में, ठीक है। आपको अगर इससे बड़ा रेंज चाहिए तो ले सकते हो, ज़्यादा ज़रूरत नहीं है इससे बड़ी रेंज की, ठीक है। जनरली हम यही, और कोशिश ये करना कि जो वोल्ट मीटर का रेंज है वही एमीटर का रेंज होना चाहिए। इससे क्या होता है कि हमारी जो आगे कैलकुलेशन होगी वो बड़ा आसान हो जाएगी, हमें बहुत ज़्यादा कैलकुलेट करना नहीं पड़ेगा, ये क्योंकि इन दोनों का लीस्ट काउंट सेम होगा। अब लीस्ट काउंट क्या है अभी आगे डिस्कस करता हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ तक का मुझे आशा है कि यहाँ तक के सारे, सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा, और नहीं आया होगा तो प्लीज़ एक बार इसको दोबारा से प्ले करके देखना, और इसको दो तीन बार देखोगे तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो इस वीडियो में थोड़ा और आगे चल रहे हैं हम, तो और आगे चलेंगे तो हम आपको दिखा रहा हूँ मैं, एक मिनट और थोड़ा नीचे चलते हैं। तो नीचे देखेंगे हम क्या कि ये हमारा पूरा कनेक्शन दे रखा है, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था कि इसको कनेक्ट कैसे करेंगे। एक मिनट, सॉरी, जैसा कि मैंने अभी बताया था कि यहाँ पे देखो दो टर्मिनल दे रखे हैं, एक पॉजिटिव टर्मिनल, तो पॉजिटिव को हमने एमीटर के पॉजिटिव से कर दिया और इसके नेगेटिव को हमने की से कर दिया, ठीक है। अब की का दूसरा टर्मिनल हमने रियोस्टेट में किया, ये रियोस्टेट है हमारा, ठीक है, जिसमें ये नीचे दो टर्मिनल दे रखे हैं, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, और एक ये ऊपर टर्मिनल दे रखा है, ठीक है। तीन टर्मिनल बताया था ना, हाँ। उसके बाद में इसका नीचे वाला टर्मिनल हमने कहाँ किया, डायरेक्टली ले जाके हमने वोल्ट मीटर के नेगेटिव में कर दिया, ठीक है। अब वोल्ट मीटर का पॉजिटिव हमने कहाँ किया, डायरेक्टली अमीटर के नेगेटिव में। अब अमीटर का पॉजिटिव हमने कहाँ किया, एमीटर का पॉजिटिव ले जाके बैटरी के पॉजिटिव में कर दिया। अब यहाँ पे एक Unknown resistance लगाना है हमें, resistance या कॉइल, तो इसके हमने पैरेलल में कनेक्ट कर दिया, यानी इसको यहाँ से और इसको यहाँ से। ये हमारा टोटल कंप्लीट हो गया सर्किट, ठीक है। तो ऐसे कनेक्शन करेंगे। अब ये कंफ्यूज मत होना प्लीज़ कि बहुत से बुक में क्या होगा कि ये अमीटर उठा के यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं और ये रियोस्टेट उठा के यहाँ पे कर देते हैं, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि एमीटर यहाँ पे कर, कर रहे हो या यहाँ पे कर रहे हो। तो वो भी सर्किट डायग्राम अगर कनेक्ट करोगे तो उससे भी आपका रीडिंग आ जाएगी, और ये वाला सर्किट डायग्राम बनाओगे तो इससे भी आपका रीडिंग आ जाएगी। तो बिल्कुल कंफ्यूज ये नहीं होना है कि सर्किट डायग्राम मतलब कि बुक में तो ऐसा दे रखा है, जो मैंने जो सर ने वीडियो में बताया वो कुछ और दे रखा है, तो बट ये ध्यान रखना कि आपका कनेक्शन गलत नहीं होना चाहिए, यानी कि करंट की जो डायरेक्शन है वो सेम होनी चाहिए। जो आप करंट की डायरेक्शन, अब इसकी जो करंट की डायरेक्शन है वो सेम है, यानी यहाँ से करंट फ्लो कर रहा है और ये सीधा जाके यहाँ पे इसका एंड हो रहा है, ये डायरेक्शन है। अभी आप क्या करोगे, इस वोल्ट मीटर को उल्टा कर दो, यानी इसका नेगेटिव यहाँ कर दो, इसका पॉजिटिव यहाँ कर दो, तो ये कनेक्शन गलत हो जाएगा और आपका करंट फ्लो ही नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे इसकी करंट की डायरेक्शन आपने चेंज कर दी। तो ये चीज़, ये गलतियाँ नहीं करनी है एक्सपेरिमेंट के दौरान। और कनेक्शन आप मतलब सर्किट डायग्राम अगर आपने जो बुक में देखा है अगर वही कनेक्ट करते हो सेम टू सेम, तब भी रीडिंग वही आएगी जो आप ये कनेक्शन करोगे उससे भी रीडिंग वही आएगी, ठीक है। तो आपको ये बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना कि सर तो मतलब जब हम इस, आ, वहाँ पे कॉलेज में गए तो सर ने बोर्ड पे कुछ और बताया, जब हम वीडियो में देख रहे हैं तो ये कुछ और सर्किट डायग्राम बता रहे हैं। डायग्राम सेम होता है, जैसे मैंने बताया एम, एम भी थोड़ा इधर उधर का डिफरेंस होता है, लेकिन करना हमें Ohm's law ही है। अगर ये सर्किट कनेक्ट करके आप Ohm's law का आ, मतलब कि एक्सपेरिमेंट करते हो तब भी रीडिंग वही आएगी। Unknown resistance आप, आपको जो दिया गया है ये डायग्राम बनाओगे तब भी resistance उतना ही आएगा, और जो आपके बुक में दे रखा है वो भी बनाओगे तब भी resistance उतना ही आएगा, कोई चेंज नहीं होगा। बट कनेक्शन गलत नहीं होना चाहिए, कनेक्शन सही होना चाहिए। तो आशा करता हूँ यहाँ तक सबको समझ में आ गया होगा। अब हम और थोड़ा नीचे चलते हैं और ये देखेंगे कि अब हमें रीडिंग कैसे लेनी है। तो उसके बाद में हम क्या करेंगे कि हम ऑब्जर्वेशन टेबल बनाएंगे। लेकिन हाँ, एक चीज़ और ध्यान रखना, जब आप वहाँ पे लिख रहे हो तो आपको ये जो कनेक्शन हमने कनेक्ट, कनेक्शन दिखाया है, आपको खाली डायग्राम बनाना है, कनेक्शन करके वहाँ पे नहीं बनाना है। जब आप कॉपी में लिखोगे तो एक कनेक्शन नहीं लिखना, बस खाली डायग्राम बनाना है, ठीक है। यानी ये ऊपर वाला ये जो कनेक्शन दे रखा है ये, ये आपको नहीं बनाना है, ये जो कनेक्शन दे रखा है ये आपको नहीं बनाना वहाँ पे, ये आपको खाली ये हम मैंने ये समझाने के लिए आपको यहाँ पे बनाया है, ठीक है। ये कॉपी के अंदर नहीं लिखना है इसको, ये खाली वहाँ पे बना के लैब के अंदर खाली बनाना है, ये कॉपी के अंदर नहीं लिखना, ठीक है। ये हो गया हमारा ऑब्जर्वेशन टेबल। अब ऑब्जर्वेशन टेबल में होगा first of all least count of ammeter and least count of voltmeter. अब मैंने अभी बताया था कि लीस्ट काउंट क्या होता है, अभी बता रहा हूँ। मैंने अभी बताया था कि वोल्ट मीटर और एमीटर की रेंज क्या होनी चाहिए, दोनों सेम होनी चाहिए। इससे क्या होगा कि दोनों के लीस्ट काउंट सेम होंगे और हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो सपोज करो कि आपने यहाँ भी ले लिया zero to three volt, sorry zero to three ampere ammeter लिया और जीरो टू थ्री वोल्ट क्या ले लिया आपने, वोल्ट मीटर लिया। अब लीस्ट काउंट क्या है, तो लीस्ट काउंट का मतलब ये होता है, लीस्ट मतलब होगा सबसे स्मॉलेस्ट डिवीजन, जो आपके स्केल में सबसे छोटा डिवीजन है वो कितना मेजर करेगा, वो होता है हमारा लीस्ट काउंट। सपोज करो कि ये आपका एक स्केल दे रखा है, ठीक है, नॉर्मल स्केल हो गया जो हम घरों में यूज करते हैं, उस पर ऐसे ऐसे डिवीजन दे रखे होंगे, one centimetre, two centimetre, dot dot dot, fifteen centimetre, यानी ये हो गया जीरो से स्टार्ट होगा, वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, और उसके बाद में उनके बीच में एक छोटे छोटे डिवीजन दे रखे हैं, one two three four five, फिर वन टू थ्री फोर, ऐसे छोटे छोटे डिवीजन दे रखे होंगे उनके बीच में, ठीक है। यानी इन दोनों के बीच में फाइव डिवीजन या टेन डिवीजन दे रखे होंगे। तो करना क्या है कि ये जो एक डिवीजन है इसकी वैल्यू क्या होगी, वही होता है हमारा लीस्ट काउंट। जो ये लीस्ट नंबर है, ये सबसे छोटा डिवीजन जो है, इसकी हमें वैल्यू निकालनी है, ठीक है, सबसे छोटे डिवीजन की। तो वो कैसे निकालेंगे, उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है difference between any two number, any two consecutive number, यानी किसी दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर के बीच में हम डिफरेंस निकालेंगे और डिवाइड कर देंगे किसके, जो इनके बीच में जो टोटल नंबर ऑफ डिवीजन दे रखा है। जैसे अगर फाइव दे रखा है तो फाइव, टेन दे रखा है तो टेन। तो सपोज करो कि हमने निकाला कि कोई एक स्केल दे रखा था, उनके बीच में हमने डिफरेंस फाइंड आउट किया कि टोटल डिफरेंस जो है उनका आ गया कि हमारा फाइव सेंटीमीटर का एक स्केल है, एक मिनट, हमारा फाइव सेंटीमीटर का एक स्केल था, वन से लेके फाइव लिखा है उस पर, तो हमने डिफरेंस निकाला वन और टू के बीच में, तो हमारा डिफरेंस आया वन, और उसके बीच में हमें टोटल नंबर ऑफ डिवीजन दे रखा है दस, तो ये हो जाएगा हमारा जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर दे रखा है तो सेंटीमीटर में, मीटर दे रखा है तो मीटर में, वोल्ट दे रखा है तो वोल्ट में, एम्पियर दे रखा है तो एम्पियर में। मैंने ये एग्जांपल लिया है कि सपोज करो कि आपका कोई फाइव सेंटीमीटर का एक स्केल है जिस पे वन जीरो से लेके one two three four five लिखा है और उनके बीच में ऐसे छोटे-छोटे करके डिवीजन दे रखे हैं, यानी जीरो से लेके वन के बीच में ऐसे डिवीजन दे रखा है, फिर वन से लेके टू के बीच में ऐसे डिवीजन दे रखा है, तो वो जो डिवीजन है वो कितने डिवीजन है। तो जैसे हमने वन और टू लिया, उनके बीच में मैंने पहले डिफरेंस फाइंड आउट किया तो कितना डिफरेंस था, वन का डिफरेंस आएगा, या टू और थ्री के बीच में डिफरेंस निकालोगे तब भी वन का आएगा, या जीरो और वन के बीच में डिफरेंस निकालोगे तब भी वन का आएगा। तो कोई भी दो नंबर लोगे उनके बीच में जो डिफरेंस निकालोगे वो उनका डिफरेंस हो गया, और उनके बीच में कितने स्मॉलेस्ट मतलब छोटे-छोटे डिवीजन दे रखे हैं उनसे आप डिवाइड कर दोगे तो आपका लीस्ट काउंट आ जाएगा। तो जब आप लैब में जाओगे और वोल्ट मीटर देखोगे या मीटर देखोगे तो उसमें ऐसे करके स्केल बना होगा, यहाँ पे एक ऐसे निडल बनी होगी सुई, जो कि यहाँ से जीरो से स्टार्ट होगा और थ्री वोल्ट है तो थ्री वोल्ट हो गया, ठीक है। वहाँ पे फिर वन और ये हो गया टू, यानी यहाँ वोल्ट वन वोल्ट हो गया, यहाँ टू वोल्ट हो गया। अब इनके बीच में ऐसे छोटे-छोटे डिवीजन बने होंगे, ऐसे ऐसे डिवीजन बने होंगे। तो ये एक छोटा डिवीजन कितना काउंट करेगा यही हमें, यही हमें निकालना है, यही हमारा वह होता है लीस्ट काउंट। तो अभी मैंने जैसे बताया कि इनके बीच में पहले हम डिफरेंस निकालेंगे, तो डिफरेंस निकालेंगे तो वन हो गया, और इनके बीच में सपोज करो कि टेन डिवीजन है तो टेन से हम डिवाइड कर देंगे तो हमारा लीस्ट काउंट आ जाएगा। यहाँ तक सबको समझ में आ गया होगा। अगर किसी को लीस्ट काउंट समझ में नहीं आया तो प्लीज़ एक बार दोबारा से ये वीडियो देखो तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं और हमें क्या निकालना है, ये हमारा हो गया ऑब्जर्वेशन टेबल, ठीक है। अब ये ऑब्जर्वेशन टेबल में सबसे पहले आप लिखोगे सीरियल नंबर, उसके बाद में लिखोगे वी और उसके बाद में लिखोगे आई। अब ये वी क्या है, वी जो, जो हमने वोल्ट मीटर कनेक्ट किया था, ठीक है, वोल्ट मीटर वो हमारा हो गया वी, और आई क्या हो गया, आई जो हमने एम्पियर मीटर कनेक्ट किया था, एम्पियर मीटर जो कनेक्ट किया था। अब ये जो बी और आई लिखा है यहाँ पे, इसके हमें डिवीजन काउंट करके लिखने हैं। यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, ये सारे हमें क्या करना है, डिवीजन काउंट करके लिखना है। उसके बाद में ये जो आ, पहले हम वोल्ट मीटर का जो जब हम रियोस्टेट मतलब कि हिलाएंगे डुलाएंगे तो उनमें जो चेंज, चेंज आएगा वो डिवीजन के फॉर्म में आएगा, तो हमें काउंट करके लिख लेना है। उसके बाद में हम लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई कर देंगे जो भी उसका लीस्ट काउंट होगा। उसके बाद में हम आर निकालेंगे। आर का फार्मूला होता है बी अपॉन आई, जैसे अभी मैंने ऊपर बताया था ना, आर इक्वल टू क्या होता है, बी अपॉन आई। तो इसके फार्मूले पे रख के हम इसका पूरा आर फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। अब इसके आगे क्या करना है, जब हमने इतना कर लिया तो उसके बाद में आ गए छोटी सी इसमें कैलकुलेशन है, ज़्यादा नहीं है। अब हमें छोटी सी कैलकुलेशन में क्या करना है, हमें इसमें R one R two find out करना है, ठीक है। यानी आर वन का हो जाएगा B one upon I one, R two का हो जाएगा B two upon I two, ऐसे करके आई फाइव का हो जाएगा R R I O V five upon I five. अब जब हमने R one R two R three निकाल लिया तो आर मीन निकालेंगे। आर मीन क्या होता है, आर मीन का मतलब हो गया कि जितने भी नंबर दे रखे हैं, जैसे आर वन हो गया प्लस are to हो गया प्लस आर थ्री हो गया, ठीक है, प्लस आर फोर हो गया प्लस आर फाइव हो गया, डिवाइड बाई जितने भी हैं, कितने हैं, फाइव हैं तो फाइव से डिवाइड कर दोगे, फोर हैं तो फोर से, सिक्स हैं तो सिक्स से डिवाइड कर दोगे, तो ये हमारा आर मीन आ जाएगा, इसका मीन आ जाएगा, यानी हमें ये resistance यहाँ से मिल जाएंगे। उसके बाद में क्या करना है, उससे थोड़ा नीचे जाओगे तो फिर आपको ग्राफ प्लॉट करना है। ये हमारा है इसका ग्राफ, ठीक है। अब ग्राफ कैसे प्लॉट करना है, ग्राफ के लिए क्या करोगे कि यहाँ पे ले, यहाँ पे लेना है आपको, एक मिनट। अब यहाँ पे जैसे ग्राफ में आप, आप लोगों को पता होगा कि ये, ये होती है हमारा वाई एक्सिस और ये होता हमारा एक्स एक्सिस, ठीक है। ये हमारा एक्स हो गया और ये हो गया हमारा वाई। अब हम वाई पे हमेशा वोल्टेज लेंगे, ज़रूरी नहीं है आप आई पे मतलब एक्स पे भी वोल्टेज ले सकते हो, ठीक है। तो हमने क्या किया है यहाँ पे, यहाँ पे वाई पे हमने वोल्टेज ले रखा है और एक्स पे हमने करंट ले रखा है। अब जैसे जैसे आपकी रीडिंग आएगी उसके हिसाब से हम स्केल डिफाइन करेंगे। यहाँ पे जो स्केल है इसके हिसाब से नहीं लेंगे हम, ज-, जो हम वोल्ट मीटर यूज़ कर रहे हैं उसमें क्या रेंज है और सबसे स्मॉलेस्ट मतलब कि ज-, कहाँ से हमारी रीडिंग, अगर हमारी रीडिंग पॉइंट वन से स्टार्ट हो रही है तो हम उसके लिए अलग स्केल लेंगे, हम वन से नहीं करेंगे, तब हम उसके लिए जीरो से पॉइंट वन की स्केल लेंगे, यानी जीरो से स्टार्ट करेंगे point one, point two, point three, point four, ऐसे डॉट डॉट करके जितना हमें मैक्सिमम ज़रूरत होगी। और अगर हमारी रेंज मतलब कि पॉइंट फाइव से स्टार्ट हो रही है तब भी हम पॉइंट वाला लेंगे, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि हम यही स्केल लेंगे, लेकिन एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखना कि जब आप स्केल ले रहे हो तो दोनों साइड में स्केल सेम होना चाहिए, यानी कि अगर आप पॉइंट वन से यहाँ से स्टार्ट पॉइंट वन से कर रहे हो तो इधर भी पॉइंट वन से ही स्टार्ट होना चाहिए। इससे क्या होगा कि ये जो हमारी स्ट्रेट लाइन आएगी, हमारी ये जब, अ, हम ग्राफ प्लॉट करेंगे तो Ohm's law में स्ट्रेट लाइन आती है, एकदम कांस्टेंट ग्राफ जाता है। वो किस लिए जाता है, क्योंकि बी हमारा क्या था, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके था, आई था, यानी कि जैसे जैसे हमारा वी बढ़ रहा है वैसे वैसे हमारी आई बढ़ती हुई जा रहा है ऊपर को, ठीक है। तो जब आप दोनों साइड में स्केल सेम लोगे तो ये 45 डिग्री पे ये ऊपर को बढ़ेगा। अदरवाइज़ क्या होगा कि ये कहीं यहाँ से आ रहा होगा या यहाँ से आ रहा होगा। अगर आपने स्केल गलत लिया तो ये कहीं यहाँ से जा रहा होगा ऊपर, कहीं यहाँ से जा रहा होगा ऊपर, कहीं यहाँ से जा रहा होगा ऊपर। तो इससे क्या होगा, इससे हमारा ग्राफ गलत हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना है कि जब भी हम ग्राफ प्लॉट कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे कि दोनों side, both side scale same लेंगे। उसके बाद में क्या करना है कि हमें ग्राफ के हेल्प से इसका स्लोप निकालना है। कोई भी दो पॉइंट ले लेंगे, हमने एक पॉइंट यहाँ पे ले लिया, एक पॉइंट यहाँ पे ले लिया, और उसके हेल्प से हम क्या करेंगे, इसका स्लोप निकाल देंगे। अब इसका स्लोप कैसे निकालेंगे, इसका स्लोप निकालेंगे, आपने शायद ट्वेल्थ क्लास में एक फार्मूला पढ़ा होगा। ये हमारा पॉइंट हो गया Y two comma X two, और ये हमारा पॉइंट हो गया X one comma Y one, ठीक है, यानी X one Y one, Y one sorry, और एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो ये दो पॉइंट हो गए, एक्स वन वाई वन हो गया, दूसरा एक्स टू वाई टू हो गया। अब एक फार्मूला आपने पढ़ा होगा ट्वेल्थ में कि ये होता है, एक मिनट एक मिनट, ये होता है स्लोप बराबर होता है Y two minus Y two minus Y one upon X two minus X one, ठीक है। यहाँ से आपको जो मिलेगा वो होगा हमारा आर, यानी अब हमने ग्राफ के थ्रू resistance निकाल लिया और हमने एक ऊपर कैलकुलेट करके resistance निकाला था, तो यहाँ ग्राफ के थ्रू जो resistance आ गया वो ऑलमोस्ट सेम होगा जो आपने ऊपर आर वन आर टू करके जो मीन निकाला था उसके, ठीक है, दोनों इक्वल होंगे। तो आपने ग्राफ से भी वेरीफाई कर दिया और आपने जो वहाँ से रीडिंग लिया था उसके थ्रू भी आपने वहाँ से वेरीफाई कर लिया। अब इसके थोड़ा और नीचे जाओगे जब, तो आप ये देखोगे कि अब हमें रिजल्ट में फाइंड आउट क्या करना था बेसिकली। तो हमें रिजल्ट में निकालना क्या था, हमें रिजल्ट में निकालना था कि हमें वो रिलेशन फाइंड आउट करना था, मतलब कि उनके करंट और वोल्टेज के बीच में क्या रिलेशन है। तो हमें रिलेशन फाइंड आउट किया कि ये हमारा क्या है, कांस्टेंट है, दोनों दोनों क्या है, कांस्टेंट है, मतलब जैसे जैसे वोल्टेज चेंज हो रहा है वैसे वैसे हमारा करंट भी चेंज होता जा रहा है। और मतलब कि जो हमें निकालना था क्या resistance, वो हम निकाल देंगे। यहाँ पे लिखेंगे हमारा unknown resistance इक्वल टू जो भी आएगा हमारा उसको इतना ओम, और उसके बाद में resistance पर सेंटीमीटर का मतलब हो गया कि जितना भी अगर वायर दे रखा है तो वो कितने सेंटीमीटर का दे रखा है। सपोज करो अगर वो हंड्रेड सेंटीमीटर दे रखा है तो जितना भी resistance आएगा उसको हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे। सपोज करो अगर हमारा resistance आ गया फाइव, फाइव ओम, तो फाइव डिवाइड बाई हंड्रेड, तो ये जो आ जाएगा वो आ जाएगा resistance पर सेंटीमीटर। ये जो आएगा यानी hundred, five divide by hundred जो भी आएगा वो आएगा हमारा resistance पर सेंटीमीटर, ठीक है।
उसके बाद में क्या करना है, उसके बाद में हमें लिखना है प्रिकॉशंस, मतलब क्या क्या प्रिकॉशंस मतलब लेनी चाहिए। अभी मैंने बताया कि उनके जो रेंज है वो ऑलमोस्ट सेम होना चाहिए और कनेक्टिंग वायर लूज नहीं होनी चाहिए। जब आप कनेक्शन कर रहे हो तो कनेक्शन लूज नहीं होना चाहिए, ठीक है। और क्या होना चाहिए कि वो बहुत ज़्यादा मतलब कि हाई वोल्टेज पे उनको ऑन नहीं कर देना चाहिए कि बैटरी, बैटरी को हमने चेक नहीं किया, वो बारह वोल्ट पे और सीधा हमने जाके वहाँ पे धड़ाम से उसको ऑन कर दिया, तो जैसे ही ऑन करोगे वो सीधा उड़ जाएगा, ठीक है। तो ये नहीं होना चाहिए। उसके बाद में कुछ सोर्स ऑफ एरर है जो कि यहाँ पे दे, दे रखा है कि रियोस्टेट बहुत ज़्यादा, जो हम रियोस्टेट यूज़ कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा हाई वैल्यू की नहीं होना चाहिए। और बाकी मतलब जो स्क्रू हैं, जो हम मतलब वोल्ट मीटर या मीटर यूज़ कर रहे हैं या बैटरी यूज़ कर रहे हैं, उनके स्क्रू जो हैं वो ढीले नहीं होने चाहिए, यानी टर्मिनल हिलते जुलते हैं या ढीले पड़े हैं तो वो ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। तो ये सोर्स ऑफ एरर जनरेट करने के मेथड होता है। तो आज की वीडियो में मैंने ये डिस्कस किया कि Ohm's law का एक्सपेरिमेंट कैसे होता है और कैसे हम रीडिंग लेते हैं, कैसे कनेक्शन करते हैं और कैसे ग्राफ प्लॉट करते हैं, उसका स्टेटमेंट क्या है, क्या रिलेशन फाइंड आउट करना है। और आपने ये देखा कि पूरे एक्सपेरिमेंट में कि जैसे जैसे आ, उसका जो ग्राफ है वो एकदम कांस्टेंट जा रहा है और ग्राफ कैसे प्लॉट करना है, क्या क्या जब हम ग्राफ प्लॉट करते हैं तो किन किन बातों का ध्यान रखना है, क्या गलतियाँ नहीं करनी है एक्सपेरिमेंट के दौरान। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो आ, समझ में आया होगा। और अगर किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है, कुछ नहीं समझ में आया जो मैंने इस वीडियो में बताया, तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और अगर नहीं समझ में आ रहा है तो प्लीज़ एक बार इस वीडियो को रिवाइंड करके दोबारा देखना। जब आप दो तीन बार, क्योंकि आपने पहले प्रैक्टिकल नहीं किया है, तो जब तक आप दो तीन बार नहीं देखोगे तब तक आपको एक बारी में समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो अगर कोई मिस्टेक हो गई हो बीच में तो प्लीज़ उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। और अगर मैं आप लोगों की कोई और हेल्प कर सकूँ तो प्लीज़ कमेंट में बताना। और आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगेगी। और प्लीज़ एक रिक्वेस्ट ये है कि आप, आप लोग जितना से ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करोगे, आगे मैं आने वाले एक्सपेरिमेंट में मुझे अच्छा लगेगा और मुझे ये अच्छा लगेगा तो मैं आने वाले सारे एक्सपेरिमेंट करके एक एक करके मैं सारे एक्सपेरिमेंट कराऊंगा। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये आप मतलब कि अपने क्लासमेट के साथ ही शेयर करो, इसमें सबको ज़रूरत है, जो बायो के हो गए, जो फिजिक्स केमिस्ट्री या जो मैथ के बच्चे हो गए या कंप्यूटर साइंस के बच्चे हो गए, सबको ज़रूरत है फिजिक्स में, सबको Ohm's law आनी चाहिए। जो ट्वेल्थ क्लास में अभी जा अभी गए हैं उनको भी Ohm's law आना चाहिए। तो वो आप सबके साथ डिस्कस करोगे, मतलब ये सबके साथ आप ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।